नमस्कार, जय हिंद साथियों, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं Deepak कुमार साहू, प्रयागराज। पिछले कुछ दिनों से आरक्षण और क्रीमी लेयर पर बहुत बहस चल रही है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि SC ST कोटा में क्रीमी लेयर की व्यवस्था होनी चाहिए, सरकार ने कहा नहीं व्यवस्था होनी चाहिए, मना कर दिया। तो ये आखिर आरक्षण में क्रीमी लेयर क्या है और क्रीमी लेयर ओबीसी वर्ग को दिया जा रहा है, SC ST वर्ग को नहीं दिया जा रहा है, तो क्यों देने की बात की गई और सरकार ने क्यों मना कर दिया, ये हम आज आपको इस वीडियो में बताएंगे। मैं बहुत विस्तार में नहीं बताऊंगा, मैं बहुत संक्षिप्त में ही बताऊंगा, लेकिन जो मूल बात है क्रीमी लेयर की वो मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप SC ST वर्ग से हैं, ओबीसी हैं, सामान्य हैं, कोई भी हैं, अगर आप भारत के नागरिक हैं तो आपको इस मुद्दे की जानकारी होनी चाहिए और अपनी राय भी व्यक्त करनी चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं। हमने लिखा है आखिर क्या है आरक्षण और क्रीमी लेयर का मामला। दोनों शब्दों को हम पहले बारी-बारी से समझेंगे। पहले हम देखेंगे कि आरक्षण क्या है। आरक्षण क्या है पहले हम ये देखेंगे। आरक्षण यानी कि रिजर्वेशन, कहने का मतलब कि किसी को जब प्रमोट करके या किसी को कम नंबर आने पर भी कहीं नौकरी दे दी जाए। उदाहरण के लिए अगर 100 के पूर्णांक में कोई 80 नंबर पाया, कोई 70 नंबर पाया, मेरिट जाती है 80 और 70 नंबर वाले को भी अगर वो नौकरी दे दी जाए तो इसे कहा जाएगा कि उसे आरक्षण दे दिया गया, यानी उसे उतनी योग्यता न होने के बावजूद भी उसे उस पोस्ट के लिए आरक्षण दे दिया गया, उसे लाभ दे दिया गया। भारत का जब संविधान बन रहा था तो उस समय में सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, SC ST, इस तरह से कई प्रकार के वर्ग थे। अगर मैं एकदम शुद्ध हिंदी में आपको बताऊं तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चारों वर्ण थे हमारे यहाँ। इसमें देखा गया, सर्वे हुआ कि जो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य वर्ग हैं वो सामान्यतः समृद्ध हैं, ठीक-ठाक खुशहाल हैं। लेकिन जो SC ST वर्ग है, दलित है, हरिजन है, जो जंगलों में रहते हैं आदिवासी, वो बहुत पिछड़े हैं क्योंकि उनका बहिष्कार किया गया है। आर्थिक रूप से पिछड़े हैं यानी कि वो बहुत गरीब हैं, और शैक्षणिक रूप से भी पिछड़े हैं, वो एकदम अनपढ़ हैं। तो ऐसे लोगों को जब एक साथ प्रतियोगिता कराई जाएगी विद्यालय के लिए या नौकरी के लिए या किसी काम के लिए, तो वो इतने पिछड़े हैं, वो कभी भी सवर्णों की या जो अच्छी स्थिति में हैं उनका सामना नहीं कर पाएंगे। अर्थात वो कभी नौकरी नहीं करेंगे, कभी इनके समकक्ष नहीं आएंगे, वो हमेशा ऐसे ही बने रहेंगे। तो उनकी स्थिति को सुधारने के लिए संविधान में लिखा गया, महिलाओं की स्थिति सुधारने के लिए, बालकों की स्थिति सुधारने के लिए, जो सामाजिक रूप से पिछड़ी जातियां हैं उनकी स्थिति सुधारने के लिए, और SC ST की सामाजिक आर्थिक हर तरह की स्थिति सुधारने के लिए संविधान में ये लिखा गया कि सरकार अपने हिसाब से कुछ प्रयोजन करेगी, यानी इनकी स्थितियों में सुधार करने के लिए कुछ वो काम कर सकती है। वो कैसे करेगी हम यहाँ नहीं बताएंगे, लेकिन सरकार को जैसे लगेगा वैसे वो काम करेगी। तो विभिन्न सरकारों ने, विभिन्न सरकारों का मतलब केंद्र के स्तर पर भी राज्य के स्तर पर भी अलग-अलग तरह के आरक्षण की व्यवस्था की गई। तो जो वर्तमान की मैं डायरेक्ट बात करता हूँ, वर्तमान में जो आरक्षण की व्यवस्था है वो किस प्रकार से की गई है पहले ये समझ लीजिए। तो सबसे पहले हम कई वर्गों में अपने यहाँ के लोगों को बांटते हैं। जैसे एक वर्ग है सामान्य, आप जानते ही हैं सामान्य वर्ग। एक वर्ग है इस समय ओबीसी, अदर बैकवर्ड क्लास, यानी कि अन्य पिछड़ा वर्ग, और SC ST और अभी हाल में ही एक और बना दिया गया जिसका नाम रखा गया EWS, इकोनॉमिकल वीकर सेक्टर, यानी आर्थिक रूप से जो कमजोर सामान्य लोग हैं उनकी बात की गई। यानी इतने प्रकार के लोगों को इस समय आरक्षण मिलता है। वर्तमान में सामान्य वर्ग को कोई आरक्षण नहीं मिलता। कोई आरक्षण न मिलने का मतलब ये हुआ कि जो मेरिट जाएगी नौकरियों में, जो मेरिट जाएगी एडमिशन के लिए किसी विद्यालय में, उसको फुलफिल करना होगा, उनको कोई आरक्षण नहीं मिलेगा, खुली प्रतियोगिता है उनके लिए। लेकिन लेकिन उसी 100% में जो अदर बैकवर्ड क्लास हैं उनको 27% का आरक्षण मिलता है। यानी कि अगर किसी नौकरी में 100 सीट है तो उसमें 27 सीट रिजर्व रहेगी पिछड़े वर्ग के लिए, जिन्हें हम ओबीसी कहते हैं। SC के लिए 15, एसटी के लिए 7.5 और ईडब्ल्यूएस के लिए वर्तमान में हो गया है 10%। ये ईडब्ल्यूएस मतलब सामान्य से ही निकाले गए हैं, अभी हाल में ही हुआ है। इसमें ये कहा गया है कि जो सामान्य वर्ग में भी लोग हैं लेकिन बहुत गरीब हैं, बहुत पिछड़े लोग हैं, तो पिछड़ों की परिभाषा यहाँ पे की गई है, मतलब आर्थिक रूप से पिछड़े हैं, उनकी परिभाषा ये दी गई है 5 हेक्टेयर से कम ज़मीन हो, 8 लाख से कम उनकी कमाई हो, इस तरह से किया गया है, तो 10% उनको आरक्षण मिलेगा। ये स्थिति है इस समय। अब राज्यों में कहीं-कहीं इसको बढ़ा घटा भी सकते हैं, राज्य अपने यहाँ के नौकरियों के लिए इसमें कुछ संशोधन भी कर सकते हैं, लेकिन मौलिक रूप से 50% से ज़्यादा आरक्षण नहीं होना चाहिए। अभी हम इसको जोड़ दें अगर तो 7 5 12, 12 7 19, हासिल लगा 1 2 1 3, एक चार, उनचास दशमलव पाँच, साढ़े उनचास परसेंट। अभी दस इसको भी जोड़ देंगे तो साढ़े उनसठ परसेंट आ जाएगा, यानी पचास परसेंट से थोड़ा ज़्यादा हो गया है। अब देखिए यहाँ पे दिक्कत क्या है, दिक्कत कुछ नहीं, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। ओबीसी वर्ग को जब आरक्षण दिया गया सत्ताईस परसेंट, उसके तुरंत बाद ही मांग उठने लगी कि ओबीसी वर्ग बहुत बड़ा वर्ग है, इसमें कुछ ओबीसी के ही कुछ जातियां हैं जो बहुत समृद्ध हैं, उनमें भी कुछ बहुत गरीब हैं, कुछ बहुत अमीर हैं। तो जो अमीर हैं उनको क्यों आरक्षण दे रहे हो, जो गरीब हैं उनको आरक्षण दो। तो इस आधार पर जो ओबीसी थे उनको 27 परसेंट आरक्षण तो मिल रहा था, लेकिन उन्हीं में क्रीमी लेयर की व्यवस्था कर दी गई। क्रीमी लेयर की व्यवस्था सिर्फ ओबीसी वर्ग में है। तो क्रीमी लेयर में कहा गया कि जो लोग एक तरह से कह सकते हैं कि अमीर हैं, अभी आगे इसकी परिभाषा दी गई है किसको हम अमीर मानेंगे, किसको ठीक ठाक मानेंगे। जो अमीर हैं उनको आरक्षण मत दो, जो गरीब हैं उनको आरक्षण दो। हालांकि आरक्षण की जो मूल व्यवस्था है वो गरीबी अमीरी के आधार पर नहीं की गई थी, सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो पिछड़े हैं उनके लिए आरक्षण की बात की गई थी। तो सामाजिक आधार पर ही जातियों का फिर बंटवारा किया गया, शैक्षणिक आधार पर जो है ओबीसी को देखा गया। तो इस तरह से जो ओबीसी वर्ग में भी अमीर हैं उनको मत दो, जो गरीब हैं उनको दीजिए। उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी व्यवस्था की गई। तो कहा गया कि जो सरकारी नौकरी में नौकरी कर रहे हैं और वो ग्रुप ग्रुप बांटा गया है ना, group A B C D, तो जो ग्रुप ए में नौकरी कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए किसी भी बच्चे को आ, उसको आरक्षण देने की बात की जा रही है, मान लीजिए ये बच्चा है ए नाम का, इसको आरक्षण देने की बात की जा रही है, ओबीसी वर्ग का है। इस बच्चे के जो माता या पिता हैं, जो पिता या फिर माता हैं, उनमें से किसी एक को भी, उनमें से कोई एक भी अगर ग्रुप ए की नौकरी कर रहा है सरकारी विभाग में, तो उस बच्चे को आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा या फिर ग्रुप ए की ही नौकरी कर रहा है लेकिन 40 वर्ष के पहले ही, 40 वर्ष के पहले ही वो ग्रुप ए में प्रमोट हो गया, यानी यानी शुरुआत में वो ग्रुप बी की नौकरी कर रहा था, लेकिन बाद में जैसे ही उसकी उम्र 40 वर्ष होने वाली थी, हुई नहीं थी, उसके पहले ही वो प्रमोट होकर के ग्रुप ए में पहुंच गया, तो भी उसके बच्चों को लाभ नहीं दिया जाएगा। या फिर उसके माता पिता यानी कि दोनों लोग ग्रुप बी की नौकरी कर रहे हो, तब भी नहीं दिया जाएगा। तो ग्रुप बी के लिए दोनों की बात की गई कि माता भी हो, मतलब पिता भी नौकरी कर रहे हो और माता भी नौकरी कर रही हो ग्रुप बी की, तो भी उनको आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा सेना में अगर कर्नल के पद पर हैं या इससे ऊंचे हैं तो भी उनके बच्चों को नहीं दिया जाएगा। इसी के समकक्ष वायुसेना में इसके साथ साथ अगर वो कलाकार हैं, जैसे कि एक्टर हैं, आर्टिस्ट हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, व्यापारी हैं, तो उनकी कमाई अगर वार्षिक आठ लाख है या फिर इससे ज़्यादा है तो भी उनको लाभ नहीं दिया जाएगा। ठीक, तो कहने का मतलब कि जिनकी कमाई वार्षिक आय जिनके घर की लगातार तीन साल तक देखा जाता है, अगर आठ आठ लाख रुपए आ रहा है सरकार की नज़र में, तो वो आरक्षण के लाभार्थी नहीं है। या फिर ग्रुप ए में नौकरी करते हैं उनके माता पिता, या ग्रुप बी में नौकरी करते हैं, तो इस तरह से ओबीसी में जो इस कैटेगरी में आते हैं उनको बोला जाता है कि वो creamy layer में आ रहे हैं, और जो इस कैटेगरी के नीचे हैं उनको नॉन creamy layer कहा जाता है। इसीलिए जब ओबीसी बच्चे परीक्षा का फॉर्म भरते हैं तो उसमें ऑप्शन चुनना पड़ता है, are you creamy layer और नॉट creamy layer. तो जो creamy layer हैं मतलब इस वर्ग में आते हैं वो creamy layer चुनते हैं, जो इस वर्ग में नहीं आते, इससे डाउन है, नीचे हैं, यानी उनके माता पिता ग्रुप सी की नौकरी करते हैं या डी की नौकरी करते हैं या किसान हैं, तो फिर वो नॉन creamy layer चुनते हैं। यहाँ तक बात समझ में आ गई? ये सिस्टम मुझे पर्सनली ठीक लगता है। दिक्कत ये है कि जो एससी और एसटी वर्ग के लोग हैं इनमें creamy layer की व्यवस्था नहीं है। तो हाल में अभी सुप्रीम कोर्ट ने एक अगस्त को ये टिप्पणी करी 2024 में कि सरकार को SC ST को भी creamy layer के दायरे में लाना चाहिए जैसे वो ओबीसी को लाई है। ठीक, सरकार ने सीधा सिरे से खारिज कर दिया, बोली कि नहीं, हम SC ST यानी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों को हम इस creamy layer के दायरे में नहीं लाएंगे। सरकार ने मना कर दिया। अब पूरे भारत में ये दो प्रकार के लोग यानी कि दो धड़ों में बंट गए हैं। कुछ लोग चाहते हैं कि नहीं, इसमें भी ओबीसी की तरह creamy layer की व्यवस्था हो, यानी कि जो अमीर SC ST वर्ग के लोग हैं उनके बच्चों को आरक्षण न मिले, जो गरीब वर्ग के ओबीसी SC ST के लोग हैं उनके बच्चों को आरक्षण मिले। अब हम यहाँ पे समझते हैं कि सरकार ने ये जो फैसला लिया कि हम SC ST को creamy layer के दायरे में नहीं लाएंगे, यानी कि creamy layer वाली एक अलग लेयर नहीं बनाएंगे, उसके पीछे क्या तर्क है और क्यों बनाना चाहिए, उसके पीछे जो लोग तर्क दे रहे हैं वो क्यों दे रहे हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले बताता हूँ कि creamy layer होना चाहिए। जैसे अगर मुझसे पर्सनल कोई पूछे कि आप बताइए आपकी क्या राय है, SC और एसटी वर्ग को creamy layer में लाना चाहिए कि नहीं लाना चाहिए, तो मैं स्वयं कहूँगा कि लाना चाहिए। देखिए, भारत एक स्वतंत्र देश है, संविधान की यहाँ सर्वे सर्वा है, संविधान के अनुसार देश चलता है। हमारे संविधान में अनुच्छेद 19 हमको एक मौलिक अधिकार देता है, जो कहता है कि आप स्वतंत्र हैं। और वो स्वतंत्र में क्या है, हम बोलने में स्वतंत्र हैं, यानी हम अपने विचारों को, भावनाओं को व्यक्त कर सकते हैं। उसी मौलिक अधिकार का प्रयोग करके मैं अपनी भावना को व्यक्त कर रहा हूँ। जरूरी नहीं है कि मेरी भावनाएं सही ही हों, गलत भी हो सकती हैं, लेकिन जितना मैं पढ़ा हूँ, जितना मैंने संविधान पढ़ा है, समझा है, मैं उसके आधार पर कह रहा हूँ कि creamy layer S C S T में होना चाहिए। क्यों होना चाहिए बताता हूँ। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ। मान लीजिए ये एक गांव है, इस गांव में सौ घर हैं SC वर्ग के, ठीक, सौ घर हैं। इन सौ घरों में केवल दो घर ऐसे हैं, केवल दो घर, या इन दो घरों के मालिक ऐसे हैं जिनके यहाँ सरकारी नौकरी है या फिर कोई बहुत बड़ा धंधा है। बाकी के जितने भी अट्ठानवे घर हैं वो बहुत गरीब हैं। बहुत गरीब का मतलब इतने गरीब हैं कि बेचारे दिन भर काम करते हैं, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ रुपये पाते हैं और सब्जी खरीदते हैं तब आते हैं। अगर वो किसी दिन काम न करें तो उनके घर में सब्जी भी नहीं आएगी, इतने गरीब हैं। उनके बच्चे सरकारी विद्यालयों में पढ़ने जाते हैं और सरकारी विद्यालयों के ऊपर फिर आगे यानी कि कक्षा आठ के बाद वो बिल्कुल भी पढ़ने नहीं जा सकते। ऐसी स्थिति है। घर उनका एक तरह से बहुत ही जर्जर है, ठीक। अब देखिए बाकी के जो दो लोग हैं, मान लीजिए इनमें से एक व्यक्ति है ए, बी। ये भाई साहब मान लीजिए कमाते हैं एक लाख रुपए महीना, एक दो तीन चार पाँच, और ये भी भाई कोई बिजनेस करते हैं और ये कमाते हैं, ये भी एक लाख रुपए महीना कमाते हैं। ये सरकारी नौकरी करते हैं, मान लीजिए इंटर कॉलेज के प्रवक्ता ही हैं, टीचर ही हैं, तो ये एक साल में कितना कमाएंगे? बारह लाख। इनकी आय कितनी हुई एक साल में? बारह लाख। अब समझिएगा, मैं जहाँ तक जानता हूँ भारत में ज़्यादातर SC ST वर्ग के लोगों को नौकरी आरक्षण के ही आधार पर मिलती है। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो कि अपने प्रतिभा के दम पर जनरल क्वालिफाई कर लें। ऐसे लोगों की संख्या है लेकिन बहुत कम है। ज़्यादातर आरक्षण से ही वहाँ पहुँचते हैं ज़्यादातर। तो इन भाई को जो नौकरी मिली थी सरकारी, वो कोई भी ग्रुप हो सकता है, मैं यहाँ ग्रुप की बात नहीं कर रहा हूँ, ए में है कि बी में है कि सी में है कि डी में है। इनको जो भी नौकरी मिली, मान लीजिए ये अध्यापक ही हैं, एक लाख रुपए महीना कमा रहे हैं, इनको नौकरी मिली आरक्षण से, ठीक, मान लीजिए इनको आरक्षण से नौकरी मिली, एक लाख रुपए महीना कमा रहे हैं, साल का ये कमा रहे हैं बारह लाख। इनको नौकरी नहीं मिली है लेकिन ये भी एक लाख रुपए महीना कमा रहे हैं, ये भी कमा रहे हैं बारह लाख। यहाँ इनके जो परिवार के लोग हैं वो कितना कमा रहे हैं? तीन सौ रुपये रोज, नौ हजार रुपये महीना, बारह अट्ठे छियानवे, चलिए मान लीजिए एक लाख हुआ वार्षिक, लेकिन कंपलसरी नहीं है कि एक लाख कमाएंगे। भाई रोज काम मिलेगा तब ना वो पाएंगे तीन सौ रुपये रोज, रोज तो काम नहीं मिलेगा। ऐसे लोग हैं वो। इनके बच्चे जाते हैं सरकारी स्कूल में, जहाँ की व्यवस्था किसी से छुपी नहीं है, कैसी है, कैसी पढ़ाई होती है, क्या होता है वहाँ, बताने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ जाते हैं। इनको, इनके बच्चों को न ट्यूशन की व्यवस्था है, न अच्छा पोषण मिलता है, न अच्छा खाना पहनने को मिलता है, न अच्छा एनवायरनमेंट है, न अच्छे अच्छे लोगों से इनसे मुलाकात होती है।
इनके बच्चे कॉन्वेंट स्कूलों में पढ़ते हैं, डेढ़ डेढ़ दो दो लाख सालाना खर्च होता है इन पर, अच्छा खाते हैं, पोषण इसका इनका अच्छा है, अच्छा है, पिकनिक मनाने जाते हैं, अच्छी अच्छी जगहों पे घूमने जाते हैं, अच्छे अच्छे लोगों से मुलाकात होती है। अब मुझे बताइए, जो एससी का जो आरक्षण है पंद्रह सोलह परसेंट जो भी है, जब किसी भी नौकरी में प्रतियोगिता होगी तो मान लीजिए, पहली बात तो इनके बच्चे उतना पढ़ लिख कर वहां तक पहुंचेंगे ही नहीं कि वो प्रतियोगिता के लिए फार्म भरें, सात आठ नौ दस इसके अलावा आगे पढ़ ही नहीं पाएंगे। मान लीजिए कुछ लोग मतलब जागरूक हैं, वो अपने बच्चे को पढ़ा दिए किसी तरह से, तो जब फार्म भरा गया तो इनका भी बच्चा फार्म भरेगा और इधर भी भरेंगे फार्म। मुझे आप बताइए, जो यहाँ पे आरक्षण का लाभ मिल रहा है, इन दोनों में किसको मिलेगा? जाहिर सी बात है इनको मिलेगा, क्योंकि अगर मेरिट जाती है साठ परसेंट तो इनके लिए साठ लाना बहुत आसान है, क्योंकि इनके लिए सुविधा है, बहुत सुविधा है। इनको साठ लाना मुश्किल है क्योंकि इनके लिए सुविधा नहीं है, न के बराबर है। इनके बच्चे ला लेंगे, इनके बच्चे नहीं ला पाएंगे। इनके पिताजी को एक बार लाभ मिल गया है, फिर इनके बच्चे को लाभ मिल रहा है, फिर इनके बच्चे को लाभ मिलेगा। इस तरह से इनकी स्थिति दिन पर दिन सुधरती जाएगी, अच्छी होती जाएगी और इन लोगों की स्थिति और बिगड़ती जाएगी। और बिगड़ती इसलिए जाएगी क्योंकि एक बच्चा अगर मेहनत करके कोशिश किया और नौकरी नहीं मिली या सफल नहीं हुआ तो बाकी के लोग उसको देख करके डिमोटिवेट हो जाएंगे। वो कहेंगे कि हमारे माता पिता भी गरीब हैं तो हम वहाँ पहुँच पाएंगे और वो भी, तो इस तरह से इनकी स्थिति और गड़बड़ होगी। तो नाम तो है कि हम, नाम तो है कि पंद्रह परसेंट आरक्षण मिला, ठीक है, अनुसूचित जातियों को, लेकिन उन अनुसूचित जातियों में मिल किसको रहा है? जिनको पहले से मिला हुआ है। तो मेरा स्वयं का ये मानना है कि जिनकी ऐसी स्थिति हो गई है, दस लाख बारह लाख रुपए सालाना अगर कमा रहे हैं, तो उनके बच्चों को आरक्षण दीजिए, लाभ। वही सीट जो इनको मिलती, अगर इनको नहीं मिलती तो किनको मिलती? इनको मिलती। ऐसा तो है नहीं कि अगर ये मतलब मान लीजिए कि पंद्रह सीट थी और इनको आपने हटा दिया तो पंद्रह सीट जनरल को मिल जाएगी या ओबीसी को मिल जाएगी। ये तो व्यवस्था करने की बात हो नहीं रही है। कहा जा रहा है कि गरीबों को दीजिए SC ST में, तो अगर इनको नहीं मिलेगी तो ये सीट किनको मिलेगी? इनको मिलेगी। फिर इनको एक बार मिल गई तो इनके बच्चों को नहीं मिलेगी, फिर गरीबों को मिलेगी। तो ये तो मेरी नज़र में ठीक ही था, सही था। अब सरकार ने कहा कि नहीं, सरकार ने सिरे से खारिज, सुप्रीम कोर्ट ने कहा, ये जो मैं बता रहा हूँ ये सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा करने के लिए सरकार ने कहा, लेकिन गवर्नमेंट ने सिरे से खारिज कर दिया और ये कह करके खारिज किया कि हमारे संविधान में जो आरक्षण की व्यवस्था है वो आर्थिक आधार पर नहीं, यानी गरीबी अमीरी के आधार पर नहीं की गई है, बल्कि सामाजिक शैक्षणिक स्थिति के आधार पर की गई है। और इनकी सामाजिक शैक्षणिक स्थिति अभी भी पिछड़ी है, नीचे है सामान्य से एक तरह से, इसलिए इनको आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए।
सरकार का भी पक्ष ठीक ही है। ठीक इसलिए है क्योंकि भले ये 10 लाख 12 लाख रुपए आय इनकी हो गई है, लेकिन वाकई में इनकी सामाजिक स्थिति सामान्य वर्ग जिन्हें हम सवर्ण कहते हैं उनके लेवल में नहीं पहुंची है और सदियों लगेगी पहुंचने में शायद। बात सही है, सामाजिक स्थिति अभी भी इनकी पीछे है, लेकिन इनसे तो बहुत अच्छी हो चुकी है। इनके ही वर्ग में जो बहुत सामाजिक स्थिति में एकदम डामाडोल हैं, बहुत निचले नीचे हैं, गरीब हैं, भुखमरी के शिकार हैं, उनसे तो इनकी स्थिति बहुत अच्छी है। अगर इनसे इनकी स्थिति बहुत अच्छी हो गई तो जो इनको आप लाभ दे रहे हो वही लाभ इनका लाभ छीन करके इनको दे दो, क्या बुराई है? सही है। अब मैं आपको बताता हूं कि सरकार ने इसको सिरे से खारिज क्यों कर दिया। मैं जरूरी नहीं कि जो बता रहा हूं वो वही बात हो, मैं एक अनुमान लगा रहा हूं सरकार ने इसको खारिज क्यों किया, यानी कि क्यों कहा कि ओबीसी की तरह SC ST में creamy layer नहीं होना चाहिए, बल्कि एससी वर्ग को आरक्षण दो भले किसी को मिले, उससे हमसे लेना देना नहीं है। क्यों कहा, मैं आपको बताता हूँ। प्रायः हर गांव में, जैसे मैं तीन गांव का एग्जाम्पल ले लूं, ए बी सी, हर गांव में SC ST वर्ग के लोग हैं अगर, तो उसमें से एक आध दो जरूर अच्छी स्थिति में होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। शायद ही कोई गांव होगा जहां पे किसी को नौकरी नहीं मिली होगी या कोई भी स्थिति अच्छी स्थिति में नहीं होगा शायद। लेकिन मैं जहां तक जानता हूं हर गांव में अगर घर सौ दो सौ घर हैं तो उसमें से एक दो तीन जरूर स्थिति में उनके सुधार हुआ है, नौकरी कर रहे हैं, अच्छी स्थिति में है। अब मान लीजिए इस गांव में एक हज़ार लोग इस वर्ग से आते हैं और इसमें दो लोगों को नौकरी मिली है और इनकी स्थिति बहुत अच्छी है। इसका मतलब ये पढ़े लिखे भी हैं, आर्थिक रूप से मजबूत हैं, इनकी जान पहचान भी ठीक ठाक है। तो क्या होगा कि बाकी के जो इसी वर्ग के जो लोग गरीब हैं, शैक्षणिक रूप से पिछड़े हैं, वो सब इनको अपना नेता मान लेंगे, कहेंगे कि भैया बहुत पढ़े लिखे हैं, भैया जो भी बताएंगे वो हम लोगों के लिए सही बताएंगे, ठीक बताएंगे, हम लोगों के फ़ायदे के लिए बताएंगे। और मानना भी चाहिए क्योंकि वो पढ़े लिखे हैं, ठीक है भाई, पढ़े लिखे लोगों की ही बात माननी चाहिए, कम पढ़े लिखे लोगों को, तो इनकी बात ये मानेंगे। ऐसे ही हर गांव में है, जिनकी स्थिति ठीक हो जाएगी उनको एक तरह से कमज़ोर लोग उसी वर्ग के उनको अपना नेता मान लेंगे। इसका मतलब वो जहाँ कहेंगे, ये बड़े वाले जहाँ कहेंगे वहीं ये लोग वोटिंग भी करेंगे। कोई भी सरकार कभी भी ऐसा कदम नहीं उठाएगी जिससे उसके कदम से उसके वोटर को नुकसान हो, यानी उसको वोट न मिले। अगर सरकार कहेगा कि मैं ये काम करूंगा तो मुझे वोट नहीं मिलेगा, तो सरकार कोई भी हो कभी वो काम नहीं करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, ये कड़वा सच है। तो ये creamy layer की व्यवस्था सरकार कर देगी तो जो ये बड़े बड़े डॉन इसी वर्ग के बैठे हुए हैं ये लोग नाराज हो जाएंगे सरकार से, क्योंकि इनको लाभ मिला आरक्षण का, अब वही लाभ इनके बच्चों को मिलता, अब जो छीन करके इनके नीचे वालों को, तो ये लोग हो जाएंगे नाराज। और जब नाराज हो जाएंगे, जिस भी गवर्नमेंट में ऐसा होगा, उससे नाराज जब हो जाएंगे तो ये अपने ही नीचे के लोगों को ये नहीं बताएंगे कि सरकार ने तुम्हारे लिए फैसला लिया है, जो आरक्षण का लाभ मुझे मिलता वो अब मुझसे छीन करके तुमको दे रहे हैं, वो ये बात नहीं बताएंगे, जो कि यही बात सच है। लेकिन वो बताएंगे बताएंगे कि सरकार ने संविधान के रूल के खिलाफ काम किया, SC ST यानी हम लोगों के आरक्षण को ही उसने समाप्त कर दिया, अमीरी गरीबी ला दिया। जो संविधान में व्यवस्था थी सामाजिक शैक्षणिक स्थिति के आधार पर हटा करके गरीबी अमीरी कर दिया, संविधान के खिलाफ काम कर दिया। ये सारी बातें बता करके इनको भड़काएंगे और ये बेचारे अपने ही लाभ किए हुए पार्टी के बारे में सही जानकारी न लेकर के इनकी बातों में आकर के इनके हिसाब से करेंगे। ये मुझे लगता है ये सबसे बड़ा पक्ष है। इसी बात को सोच करके जो है ये कदम पीछे लिया गया है और ये फैक्टर लंबे दिनों तक चलेगा, लंबे समय तक चलेगा। इस पर निर्णय लेना कोई आसान काम नहीं है, बहुत कठिन काम है। तो आज मैंने आपको यही बताया कि आरक्षण में कितने तरह से लाभ मिलता है और इसमें जो creamy layer की व्यवस्था है वो क्या है। सिर्फ ये व्यवस्था ओबीसी वर्ग में शामिल है, बाकी किसी वर्ग में शामिल नहीं है। SC ST में शामिल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा, लेकिन सरकार ने मना कर दिया। क्यों मना किया उसके पीछे मैंने अपना तर्क दिया। जरूरी नहीं है वो तर्क सही ही हो, और बहुत सारे कारण हैं इसमें, सिर्फ यही एक कारण नहीं है, बहुत सारे कारण होंगे। और पर्सनल मुझसे पूछा जाए तो मैं कहूँगा कि SC ST वर्ग के लोगों में भी creamy layer होना चाहिए। मैं ओबीसी वर्ग से हूँ, ओबीसी वर्ग में creamy layer है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि उसमें हो, बल्कि स्थिति को देख करके समझ करके मुझे लगता है कि इसमें भी होना चाहिए ताकि सबको लाभ मिलता रहे। एक व्यक्ति की स्थिति सुधर गई, अब उसके भाई की स्थिति सुधरे, उसकी भी स्थिति सुधर गई, वो ठीक हो गया, तो फिर उसके नीचे वाले की स्थिति सुधरे। यही तो आरक्षण का मूल उद्देश्य है। अगर एक बढ़ गया और वो बढ़ता ही रहा और एक ठहर गया और नीचे जा रहा है और नीचे ही जाता रहा, तो आरक्षण की मूल भावना आहत हो गई, फिर आरक्षण का महत्व ही नहीं है। फिर आरक्षण कहाँ मिल रहा है? आरक्षण तो शोषितों वंचितों गरीबों को मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो उठ गया वो उठता ही जा रहा है, जो गिर गया वो गिरता ही जा रहा है। तो मूल भावना के ये खिलाफ है। इन्हीं शब्दों के साथ मैं विदा लेता हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप अपना फीडबैक दे सकते हैं, अपना सुझाव लिख सकते हैं। आपके सुझाव की मैं स्वागत करूँगा।